मामला थाना मलावर शेत्र का है जहां ग्राम सुन्दरपुरा में पैड से लाचार एक व्यक्ति अपने जीवन यापन में विलीन था परंदु समय का चक्र अपने साथ बहुत कुछ लेकर आता है जिसके चलते लोगों के कटाक्ष और हीन भावना के कारण एक व्यक्ति हत्यारा बन गया जिसने एक अधेड उम्रे के व्यक्ति को मौत के घाट उतार दिया और मौके से फरार हो गया घटना यहीं तक सीमित नहीं है उस व्यक्ति ने क्रोध की अगनी में जलकर एक व्यक्ति को मौत की नींद सुला ही दिया था वहीं टीवी धारवाई क्राइम पैट्रोल और सावधान इंडिया से सीख लेकर अपने आपको पुलिस के चंगूल से दूर रखने के हर संभव प्रयास उस शक्स द्वारा किये गए परंतो होनी को कुछ और ही मन्सूर था हद्यारा आखिरकार ग्यारा साल बाद भी पुलिस से ना बच सका और आज राजगर पुलिस की गिरफ्त में है गटना करीब 11 वर्ष पुरानी है जब मलावर शेतर के ग्राम सुंदरपुरा के रहने वाले रोड उर्फ रोडु पिता राम सिंग सहरिया ने गाफ के ही भवरलाल पिता की शोरीलाल सहरिया उमर 56 वर्ष निवासी सुंदरपुरा की लाठियों से मार मार कर निर्मम हत्या क कोई एक ना तो यह मोबाइल यूज़ करता था इसने अपने पहचान पत्र इंदौर जाके अलग नाम से सरने मदल के पहचान पत्र एटियम आधार कर्ट सब कुछ बनवा लिया और यह अलग-अलग समय पर आता जाता था और आने जाने से पहले इसकी पत्मी खिड़की द आनवरभारी नरेन सिंग गुर्जर और इनकी पूरी टीम जिसमें राजेन सोलंकी, मुपेश पवईया, शिबराज, रवी धाकर, साइबर से उसने हमारे शिशांग इन सब की मेनद से अंतता आमे से पकड़ने में कामयावी हासिल हुई राजगर से विजय कुमार सोनी की रिपोर्ट